हमारे चैनल से जुणने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा आजेंसी सब्सक्राइब करें कल ये बच्चा शहनशा हो जाएगा ऐ हलीमा इसे अपने घर ले चलो अभी आप ना तो मनकबत के शार मताहिल खेल नाम वासित शाहिए हुदा जनाबे मौतरम खामिज रजा नूरी से सुन रहे थे उन्होंने आका हुसैन की बारगाह में एक शेर पराजा। मैं आका हुसैन की बारगाह में चार मिचले परता हूं पूरा मजमा अपने हाथों को उठा कर के कह दे या हुसैन कर्बला में उस घली हैरा सितमगर हो गए कर्बला में उस घली हैरा सितमकर हो गए गर्दनों के वार से जब कुद खंजर हो गए और शाइरे शपीर हैं हम यह हमारा है शरफ बो सुहान लगा शाइरे शाइरे शपीर हैं हम यह हमारा है शरफ हमने जिसको चुल लिया वो लफस अनवर हो गए और फाउजे बातिल से जो मरहब बनके निकला हुर्म अला तो छे महीने के अली अस्गर भी हैदर हो गए फाउजे बातिल से जो मरहब बनके निकला हुर्म अला तो छे महीने के अली अस्गर भी हैदर हो गए आज ये अपने खतीब का स्थक्बाल करें खतीब बातिमाल वाईजे श्रीम अकाल अधरति अल्लाम अब मौलाना मुफ्ती नूरुन नभी सहब बिलाजमी तरस्पल दारुलूम इतीब खाना सकुईया करना इलगन अजलत की बारगाह मैं रिजए अदब पेश करता हूँ आप तश्वीफ लाएं उससे पहले पूरा मजमा अपने आने वाले महमान का इस्तक्बाल अपने हाथों को उठाए और नारे तक्बीर नारे रिसाल वैज़ान अलिया एकराम असलत आला हज़रत जशन बगाई रिम हमाए अहले सुन्ना हदरति अल्लामा वा मौलाना मुफ्ती नौर नबी साम विला आजमी नारे तक्बीर नारे रिसाल वैज़ान जब ली के नाम के सत्व मैसर हो गए हम हमारे सामने काउने के सब हो गए काट कर मरहब को बोली जल फिकार हैदरी वजन करके देख लो टुक्डे बराबर हो गए अधिमिल्लाहि लदी फद्दल सेयदिना वमुलाना मुहम्मदन अलिलालमीन जमिया वागाम हो योमिल्कियामत लिल्मुमिनल्मुत अलिकुतीन अलुक्तista अलीकिन श्रिया वसलिल्लाहुत आलाहुत वबारकुत सल्यमु अलाकुनलِ मल्हुतुमु म Richुन लदे सलातन अल्दमु पे दभामिल्मल् chem स्तिमून उभ्यूं वना शहदुन ला इलाह इल्लाह वा शहदुन मुछम्मल अदुर रसुल अमा बाद वाओद बिल्लाह विन श्चेटान रुजीम बिस्म लाह रुछमान रुछीम या अयुह लदीन आमनु उत्तु लाह वो कुनू माँस्दिगीन आमनत बिल्लाह सब्दक लाह मौलाना अद्जीम वबलगना रसूलुह नभी अल्मीन अल्मतीन अल्करीम वनहन वला दालिक लदने श्चाहिदीन वाश्याकरीन वलहुद बिल्लाह रभ विलालिगीन आईये को सुनने से पहले इंतहाई अब वह त्राम के साथ आकाई नामदार मुदीने के ताज़दार दोनों आलम के मालिकों मुक्तार हम वरीबों के घम्मुसार सेद लबरार और अप्यार हुजूर रह्मत निलालमीन अनीस अलगरेबीन बागे नगूवत के महते हुए फूल अलाह के प्यार रसूल सुललाह व लेकाहे मुक्द्दसा में जूम जूम कर बावाज बलं दरूदे पार पर अज़िजान मिलत असलामिया मिम्र रसूल पर आप देख रहे है उल्माई कराम की एक कसीर जमाद कश्रीफ फर्मा है यके बाद दीगरे आफजराजराद तमाम उल्माई जबिल इहतराम और शोराई इसलाम से ना तो मनकवत और तकारीर समाद पर्माएंगे कुछी देर के बाद आलम इसलाम की अबकरी शक्सियत उस्ताज अल्लसातिजा मुबलिग इसलाम अजरत अल्मा मसूद इहमसाहब कि बर्काती उस्ताज अल्जामित अलश्रिफिया मुबारख पूर आजमगर का किताब आफजराद समाद करेंगे इस जलसे की सरपरस्ती मखदूम अल्मावल मशायग पीरे तलीकत हजरत अल्हाज सेयद शॉइबूल अल्यम साहब कि बलाबकाई दामजिल्लों नूरानी पर्मारें साथी में उनके बरादरे असकर नबाजे को मिल्लत हजरत अल्हाज सेयद आबिद अल्हाज साहब कि बलाबकाई वो भी तश्रीफ परमाएं यह के बाद बीगरे आफजरात तमाम साधाते किराम इनकी जियारत से अपने आप को मुस्तफीज करेंगे मैं अपनी धुक्तफीज का आगाज यहां से करता हूँ कि मुझे जल्वे काबा लगा ले अपने सीने से मुझे जल्वे काबा लगा ले अपने सीने से मुझे जल्वे काबा लगा ले अपने सीने से खताए बक्स वाकर आ रहा हूँ मैं मदीने से जलाने से जहन्नम ने किया इनकार ये कहकर जलाने से जहन्नम ने किया इनकार ये कहकर मदीने की महक आती है मुझे पसीने से इतना बड़ा काउं फूर फूर बिलावरा जितनी पुरसिया लगी हैं वो भी नहीं पुर हो पाए बड़े अफसोसी बात है अगर बगल में कहीं डीजे होता तो यही मुसल्मान मुरसूल का कलमा पढ़ता है मेड़ी पर गिरते पढ़ते उसे नाच गाना देखने के लिए पहुंच जाता है आज हम तबाह इसलिए हो गए हम उलटते नहीं बेजान किताबों के वरक हम वो पढ़ते हैं जो चेहरे पे लिखा होता है चंद मिनट के लिए मैं हाजिर आया हूँ बहुत देर तक उफ्तगू नहीं करूंगा लेकि लेकि अलमाए किराम की दौाओं के सहारे सिर्फ एतना कहना चायता हूँ कि जंग में कागजी अफराद से क्या होता है जंग में कागजी अफराद से क्या होता है हिम्मते लड़ती है तादाद से क्या होता है सरापा गर्द आलूदा लेबादा करके बैठे है तेरे पूचे में मरने का इरादा करके बैठे है भरोसा है मसीहाई पे तेरे इसकदर आका इसलिए आप दर्द को हद से जजादा करके बैठे है दौाएं मागलो तुम्दी शहे अजमेर के सदके सुना है आज वो दावन पुषादा करके बैठे है सुना है आज वो दावन उषादा करके वैठे है अजिज आने मिलत इस्लामिया मैंने गुड़ी मज़ीर मारूफ वाइव इक लावत से अपने आप मुशर्फ चुछ अल्ला तबारक उटाला कलाम मुपद्स में इर्शाद फरमाता है आई इमान वालो अल्लाह से दरो और सच्छों के साथ इमान कि अगर तबसीर की जाए तश्रीख की जाए तो ये राते कम पड़ जाए बगर मुखतसर में आप इतना समझे कि इमान नाम है मुहब्बत रसुल इसके रसूल का नाम सर्वरे काईना से आपकी मुहब्बत जिस कदर जाद होगी आपका एमान उतना ही कवी और मजबूत होता चला जाए ये मैं नहीं कह रहा हूँ बल्कि आईए हदिश पाप उठाईए अनभी हुरे रता काला रसूल लाह सुल्लाह ताला आली लिए सल्लमा कोई भी शक्स उस वक्त तक मुमिने कामिल लही हुए जब तक कि मैं उसके नजदीक उसके वाले देर उसके आईज़ौकरबा उसके खांदान यहां तक की काईनात की तमाम चीजों से जादा कहभूब और प्यारा ना प्रिमिल्लत जिनो जवालों एक मरत बाकाई दौालम ताइज़दार मदीना रहमत आलम सुल्लाह ताला लिए सल्लमा किस चीज़ से महबब तो अज़ीम हस्दी के हाथ तो अल्लाह के हभीब ने पाकर पकड़ा है अल्लाहुएकबर पर वो अमर जो बाइस लाक मुर्ब को अमील पर तने तनहा हुक्वत करता है जिसके ताल्लुक से मेरे आखका इर्शाद परमाते हैं लौकान अबादी नभी अगर मेरे बाद कोई नभी होता तो अमर इबन खताब होते हैं लेकिन मुझे नभूत और रिसालत का दर्मादा बंद हो गया है मेरे आखका फरमाते हैं जिस रास्ते से मेरा उमर चलता है उस रास्ते पर कभी शैटान नहीं चल सकता वो हजजरत अमर की शान है अपनी जान को छोड़कर काइनात में तमाम चीजों से जादा आप से मुखबत करता हूँ ला के हभी विरिशाद फरमाते हैं ए उमर कान खोल करके सुलो ला यूवे नहीं अहद कुरहता कुजा अहब पाई ले मिन नफसी कोई भी शक्त उस वक्त मुमिन एकामिन नहीं हो स हदरते उमर की निगाहे कातम बोस हुई अर्ज किया या रशुल्ला वैं अपनी चांस भी जादा आप से मुहबत करता हूँ अब हभी चानी दरी का वो शेयु पड़ो मुहम्म्म्म्मत की मुहबत फीनी हगी शर्ट या उंगल है इसी बेहो अगर खावी तो सब कुछ ना म मुहम्मत की खुलामी है। सलादाद होने की। खुदा के गामने तौवीद में आबाद हों। जाने मिलत इस्लामिया। तारीख इसलाम के पहलू भी आपकी लिगाहूं के साब रिखो। खलीफे अबुल जाले सिर्फ पेगंबर है अल्ला हुआ अक्पर आखाई दो आलम ताजदार मदीना हर्म काबा में तश्रीफ परमा है हज़रत अबुल बकर सिद्धीक रदी अल्ला हो ताला आना खड़े होते हैं मुस्तफा की तारीफ करने के लिए इसलाम की तबलीग करने के लिए तारीफ इसलाम का पहला खतीब अगर कोई है तो हज़रत अबुल बकर सिद्धीक है तारीफ इसलाम का पहला मुकार रिर कोई है तो खलीफे अबुल जालसी ने पेगंबर है हदरतِ ابوبकर खड़े हुए लाहुए अपर कुपारे मक्का ने इतना मारा इतना मारा हदरतِ ابوبकर बेहोश के गिर जाते है चेहरा पहचाना नहीं जा रहा है कबीले तमीन के लोग आपको उठा कर आपके घर पहुँचाते है लाहुखबर उसके बाद घरब कामा में आते हैं और कहते हम उत्बा साइबा खायबा कार भूल कर करके सुन लो अगर अबुबकर इसी भाज़क ने इनकताल कर गए तो हम तुमारे जिसम की चम्डियों को तुमारे शिसम से अलभ कर देंगे उसके बाद कभीले तमीम के लोग आते है एक पहर गुज़र जाता है अबुबकर को खोश नहीं आता है दूसरा पहर गुज़र जाता है अबुबकर को खोश नहीं आता है पूरे खर में खराम मचा हुगा है हजरते सेद्रा, अबुबकर से ठीक रदिय लाहु ताला नहों है अबुबकर पेहुशी के आलम में पड़े हुए है तीसरा पहर बज़रने वाला है हजरते अबुबकर ने आखे खोल दी हजरते अबुबकर जैसे ही आखे खोलते है कबीले तमीम के जतने लोग थे सबके चेरों पर मस्कुराहटे खेल ले लगती है लेकिन अबुबकर अबुबकर ने आखे खोली है तो सबसे पहले जुबान पर जो सदा जारी हुई है सबसे पहले जो चुमला निकरा है अबुबकर आख खोलते ही कहते है मेरे याका कैसे है अलाव वभर पर कबीले तमीम के लोग जनकी वज़ा से यह परेशानिया आग खुली है तो जुबात पर उन्ही का नाम है देल में उन्ही का तश्किड़ा है कबीले तमीम के लोग आपको टाना मार के चोड़के चले आगे है आपकी वालदा कहती है बेटा कुछ खालो कुछ पीलो कहा माँ मैं उस वक्स तक खाल ने खाल रही सकता उस वक्स तक पी रही सकता जब तक की अपने आखा कतिदार नहीं कर लूँगा अल्ला हुआ अकबर आपकी वालदा कहती है मुझे कुछ खबर नहीं है कहा अमर की बेहन के पास चली जाओ, मेरे आका का हाल मालूम करो आपकी वालिदा अमर की बेहन के पास जाती है, अबुबकर का सारा हाल बयार करती है और अबुबकर का सारा हाल बयार करती है, मैं अबुबकर के पास चलना चाहती हूँ अल्लाहु अक्बर जब वो आई हैं में जमील और हदरत अबुबकर के चेहरे पे निगाँ पड़ी है धाड़े मार कर रोती है ये अबुबकर जिन जालिब और दुवारे साथ की आमिला किया है परवर्दिगार रियालब उनसे जरूर बदला लेगा जरूर इंतिकाम लेगा हदरत अबुबकर बोलते है एए उम्मे जमील खामूश हो जाओ पहले ये बताओ मेरे आका का हाल क्या है मेरे आका कैसे है उम्मे जमील कहती है आका साइडियस है एए अबुबकर कुछ खा लो कुछ पीलो फिर आका की बारगाह में चलेंगे हदरत अबुबकर कहते है उम्मे जमील अब खाने और खिलाने का मामिला सरकार की मारगाह में होगा पीने और पिलाने का मामिला सरकार की मारगाह में होगा पिलाने वाले आका होंगे पिलाने वाले आका होंगे खाने वाले हम गुलाव होंगे और पिलाने का मामिला तो यह ह लोगा तयबा से मागायी जाती है सीडों मैं चुपाई जाती है तवहीत कि मैं प्यालों से नज्र ओस प्राई जाई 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 झाल पकाई झाल के जदेऊ पाया चेंड जाई में जए शाब गुल एउनगाया तो दिन्द्दग Нам Season में लेके चले है आका इदौालम सलिल्लाव लिए सल्लम दार एरक में तस्रीफ परमा है मेरे आका की निगाह जैसे ही हज़रत अबुबकर पर पड़ी है आका इदौालम खड़े हो जाते हैं और आकों से आसु बरस रहे हैं ताइदार मदीना की आकों से आसु बरस रहे हज़रत अबुबकर रज़ करते है या रसुल्लाव मुझे कोई तख्रीफ नहीं है कोई परेशानी नहीं है आपकों से आसु को बह रहे हैं कहा अबुबकर बहुत मारे गए हो बहुत सताए गए हो अबुबकर ने अर्ज के या रसूल लाँ ये तो अबुबकर की एक जान है अगर हजारों जाने होती तो अबुबकर एक एक जान आपके कद्वों पे गुर्बान कर देता आला हज़रत अजीम अलबरकत इमाव एहल सुन्द सुच्च दिदे दिनों मिलन तर्शार इमाव एहमद रसाखान फाजल बरैल्वी पुकार के कहते हैं करू तेरे नाम पे जा फिदा ने एक जा दो जहां फिदा दो जहां से भी नहीं चीवारा करू क्या करोड़ों जाना है जीजाने बिल्लत इसलाविया ये आका दो आलम से महब्बत करने वाले लोग थे मेरे आका एक मरतवा एक जहाज में माल और दौलत की तर्गीब देते हैं लाहुग अक्बर हज़रते सेदना उमर फारू के आजम अदिया लाहु तालानों है अपने घर के सारे माल को एकठा किया आदा माल अपने अहल वायाल के लिए छोड़ा और आदे माल की गठी बना कि मुस्तफा की बारगाह में लेके चले है दिल में ख्याल कर रहे हैं आज मैं अबू बकर से सबकत ले जाओंगा लेकिन इदर हज़रते अबू बकर है अपने घर के सारे माल को एकठा करते है और उसके बाद टाट का लेवास पैठते हैं घर में छालू लगा देते हैं कोई सामाल नहीं चोड़ते हैं हज़रते अमर सोच रहे हैं मैं अबू बकर से आखे मढ़ जाओंगा अबू बकर से सबकत ले जाओंगा जब अपने माल की कठी मुस्तफा जाले रहमत की बारगा में हदरते अमर ने पेश किया हैं अबू बकर हैं घर के सारे माल को इकठा किया और उसके बाद टाट का लिबास पहना पटन की जगब अबूल के काटे लगाए अल्ला हुए अकबार हम माल की पूरी कठी लेके मुस्तफा की बारगाह में लेके चले हैं इदर बुर्बुल सिंदरा के मगी जरा में जिब्रील बारगाहे रसूल में वही ताटका लिबास पहन के बारगाहuw ने आदिर हो गए अबूला के हबीब ने इसाद पर्भाया ए जिबरील या आज कौन सा लिबास पहने हो अबूला हुआकबर जिबरील ने अरज कै या रसूल ला अल्ला तबारक पताला ने आसमाल पर तमाँ परिष्टों को वही लिबास पहनने का हुक्व हुआ है जो समीर पर आपके यारेगार ने पहना है जो अबूबकर से तीप ने पहना है अबूबकर इदर हज़रत अबूबकर है सारे माल को एक अठा किया मुस्तफा की बारगाह में लेके पहुचे अल्ला के हभीब ने इशाद पर्माया एदरा है और्जिय के या रसूल आप उस से पूछ रहे है मैंने अपने हैल रसूल आ एक है कैण छोड़ा है या रसूल आ परवाने को चिराग है बूल बूल को भूल बत और सिड्क के लिए है खुदा का रसूल बत मुझे कुछ रही चाहिए गर अल्ला अल्ला का रसूल मेरे लिए काफी है ये मिल्लत के लोजवालो रसूल से मुहब्बत करते हो आज आपके त्यार में उलादे रसूल की आमद हुई है पीरे तरीकत की आमद हुई है दोशे नभी कयाम है आले रसूल का कि इतना बड़ा मकाम है आले रसूल का और कादे पर मुस्तफ़ा ने पिछा कर बता दिया दिल तोड़ना हराम है आले रसूल का अजीजाने मिल्बित इसलामिया आप जानते हैं कि यक नेल गंगी सर्दमीन पर एक मरकजी एदारा है तर्वियती एदारा है अजीजाने मिल्लत इस्लामिया जहां थे पड़े हुए तलबा दुनिया के मुक्तलिफ मालिक में चाहे वो अमरीका हो चाहे अफरीका हो चाहे मार्सिस हो हर जगा दिन की खिन्मत अंजाम दे रहे है तरे मिल्लत के लोजवानों इन साल दारूलों यतीम खाना सब्किया में साथ बच्चे ऐसे थे जो एक नसिष्ट में एक बैठक में पुरा कुराने मजीद खत्म किया है अजीजाने मिल्लत इसलामिया करनेल गजच की सरजमीन पर उस वक्ते दारा कायम होता है कोई मौला ना गुज़रेगा कोई हाफिस गुज़रेगा तब उसकी नमाजे जलाजा पढ़ाई जाएगे ये पिछडा हुआ करनेल गजच लेकिन अल्लाहु अक्बार एक वल्किये कामिल की निगा उस सरजमीन पर पढ़ती है आकाई मुर्शिदी हमीबी हुज़र अल्हाद स्याद अबदुल अल्लीम साहब की नाबकाई अल्य रह्मत और जवान की नजार उसका नैल गजच की सरजमी पर पढ़ती है और वहां एक इट रखते है और देखते देखते वही एक तारूलू की शकल में तयार होती है आज दारूलू अल्य तीम खाना सफिया की अबारते आसमान से पाते कर रही है और दुनिया को ये पैगाम दे रही है ये महरताबा से कोई कहते है वह अपने किर्णों को चुनके रख ले मैं अपने सहरा के सर्ने सर्ने को कुछ चबक्रा सिखा रहा हूँ अजीदाने मिलत इसलाविया दारू यतीम खाना सफिया ये मौसम जो चल लागाए ये गल्ले का मौसम चल लागाए और ये आपका इदार है और पूलकुर वहरा वाले दिल व जान से दारूल यतीम खाना सफिया की उधाद करते हैं तेरे मिलत के रोजवानों और में जितना हम खर्च करते हैं ये हमारे काम आने वाला लगी है पार имеет मिलत कियो नो घुमारे है तुम थैं तुम हो तुम खुत ही ना रहो उस्तू ही तुम गर बनाते रहो और तुम खुद ही ना रहो इसलिए लुए लाकी राह में खर्चा करते रहो गल्ले का मुश्म आ रहा है उश्र के जरीये रम्दान का महीना आ रहा है जकात पित्रे के जरीये दालूम यतीम खाना सुपिया की इदाद आपकी जिए वो आपका मुस्तही की दारा है आपके पीरो मुर्शिद का इदारा है आपका महभूब नजर इदारा है अजीजाने मिल्लत इसलामिया मैदाने मन्शर का नक्षा उठा की देख लीजिए नफसी नफसी का आलम होगा बेटा बाप से भागेगा बेटा बाप बेटे से भागेगा मा बेटा से भागेगी अजीजाने मिल्लत इसलामिया कोई पूछने वाला नहीं होगा सब यहीं कहेंगे नफसी नफसी लेकिन अल्लाह की राह में तुम जो खर्चा किये रहोगे अल्लाह की रास्ते में जो तुम खर्च किये रहोगे उसकी जज़ा तुम्हें वहां मिलने वाली है यही तुम्हारे काम आने वाला है मेरे मिल्लत के रौजवालो दालू के टीम खाना सफिया हर मैदान में तरक्की की शाहराँ पर गामजन है उसकी ताली उसकी तर्विया दिया तमाम लोगों से आप मालूम कर सकते है दिल बदिल उसमें निखार आता ही जा रहा है आज पीरे तरीकत अहदर तलहा स्यज्ज़ गुलगी उसाब किला बकाई दामा सिल्व नूरानी की निगरानी में शांदार तरीके से इदारा अपनी कामियावियों की तरह गामजन है तेरे मिल्लत के लोजवानों दारूम के कोई महस्ली अगर आपके पास आते हैं तो आप जतना उस निकालते थे आप उसे अपना इदारा समझ का दूसरों से भी उसरी बिलवाईए भुद भी दीजिए ताकि मज़ीद उसमें तरक्या पैदा हो परवर्दिगार आलम की बारगाह में दूआ है इस दारूम को दूरारा जाद तरक्या अता परवाए और इसके मिम्तस्मिन हैं सबकी उम्ड़ों में वरकतिया अता परवाए चाहे मेरे मुल्द के लिझी जिये चाहे मभूब ऐलाही की मस्जिदों मैं आपके अटाच देख लिझी questi आख मस्चिदों में अगर आप एमाम से गुस्टगू करेंगे तो यही कहता हुआ ना जराएगा मैं दारलू में तीम खाना सफ्विया में पढ़ा हो हजीज आले मिलत इसलामिया महद्दिस कभीर अल्लमा ज्यावल मुस्तफा का इतना बड़ा इदारा जिसे अल्चाम तुम्चिदिया के नाम सियातरि आजाता है जिसमें एक हजार तल्बा पड़ते है और उसमदरसे के एक महहलती मुद्रिष जिसे हजाद आल्लमा हाफी सिदीक साथ के नाम सियातरिया जाता है हाफी सिदीक आप ही के दारूलू Dep좌 पड़े हुए तल्मा है अपको बिलेंगे पता क्या चलता है ये दारूलूम दिन बदिन कामियाबियों की तरफ गामजर है परवर्दिगार आलाओं दिन बदिन इसको तरक्या अदा परमार ये मैंने ताबा से कोई कहे दे वो अपने किल्डों को चुपके लख रहे मैं अपने सहरा के जर्रे जर्रे को कुछ चमकना सिखा रहा हूँ आखरी आखर करके रुफसत हो जाओ इसलिए मेरा टाइम भी समाप को रहा है अजीजाने मिल्लत इल्लत इल्ला मुहबत रसूल की बात आई है हजरते बिलाल हमशी को देख लीजिए कितना मारे गए है कितना सताए गए है अल्ला हुए अकबर अमय्या जल्म के खोड़े बसा रहा है बिलाल नभी का इसकी छोड़ दो नभी की मुहबत छोड़ दो हजरते बिलाल जुबाने हाल से कहते है जो जान मागो तो जान देंगे जो माल मागो तो माल देंगे मगर नहोगा यह हमसे हर्गिस नभी का जाहो चलाल देंगे वही बिलाल है जब मदीरा की कलियों में चलते फिलते थे वो जन्वती सहाबा जिनकी आखों में नूर बसारस के साथ नूर बसीरस था जब वो हदरत पिलाल को देखते थे जुबाने हाल से पुकार के कहते थे बदर अच्छा है बलक पेना हे लाल अच्छा है चश्म पीना हो तो दोनों से बिलाल अच्छा है ज्यदारین मिल्नत इसलाबिया वही बिलाल है जब पत्य मक्हा होता है लाहु अक्बर हदरते अबु बकर पी मौजूद है थरते अमर मी मौजूद है थरते अुसमान भी मौजूद है खतिलाल को वो से लाल के AZ-च्छा पलते है मीन बिलाल को बलाया जाए परगाहे निचालत में हाजिर होते हैं अलाँ के हभी में निशाद स्रॉपते हैं पर्माते हैं बिलाँ आझ कावे की छदने चशंट पर आज़ान तुम कौर्ण पर दो धंढ़े हैं ये किशेँ ब्रोने लगते हैं बार रखर च्बन रोने लगते हैं काबा के पास उस्मान भी खड़े हैं मगर काबा की च्छट जिसके तल्वों का बोसा ले रही है वो कयान नहीं है बल्कि नभी का गुलाम बिलाल है जिसके तल्वों का बोसा काबे की च्छट ले रही है अब हदरते बिलाल है काबे की च्छट पे अज़रते बिलाल अर्ज़ करते हैं या रसुल आला जब मैं मश्रिक में होता था तो चेहरा कावे की दरब करता था अज़ार करता था अब तो आपने मुझे कावे की छट पे खड़ा कर दिया है अब किदर चेहरा करके आज़ार करो मेरे आखा इंशाथ ज़ाते हैं 힘लाल, अब किसी और की तरफ चेहरा करने की जरूद रही है बलकि कावे के कावे की तरफ कर ले, या आज चेहरा, मुझे रसुल अल्माद रसुल लह की तरफ कर ले आला हदरत इसी को कहते है हाजी ओ आओ शहिन शाह का रोजा देखो काबा तो देख चुके अब काबे का काबा देखो गाओर से सुनतो रजा काबे से आती है सदा मेरी आखो से मेरे प्यारे का हौजा देखो अजीजाने मिल्नति इसलामिया अपनी बातों के साथ वैं अपनी बात सत्म करता हूँ आप से फिर एक बुजारिश करता हूँ जिस तरीश के आप पीरे तरीकत हजरत अलहास यश्यु अजीजाने वालीम साथ किवला को मानते है और उन पर अपनी जान पिदा करने की बाजी भी लगाते है अपने जल्सों की रिकारडिंग के लिए हम सी राप्ता कायम करें लिम्रा एजेंसी अमीनाबाद लखनौ मोबाइल नमबर डबल नाइन 35055789